तो अभी हम निकल चुके हैं, हमें लेना है सुमित सर को। हम जा रहे हैं सात रोड, उसके बाद हम निकलते हैं हमारी जर्नी की ओर। तो आप सोचते हो कि भाई ये एकदम क्या प्लान बना, कहाँ निकले सुबह सुबह। बताते हैं बताते हैं सब बताएंगे आपको। अभी तो भाई फ़िलहाल इतना सामान है मेरे पास, हेलमेट रखा हुआ है, पीछे बैग टंगा हुआ है। तो एक बार मैं उनके पास पहुंचता हूं, उनको ले लेता हूं, उसके बाद फिर मिलता हूं आप सबको। ये रहे भाई, ये जा रहे हैं हमारे राइडर साहब, पैदल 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 ही निकल जाओगे राइड पे। Hey good morning guys, welcome back to my YouTube channel. तो अभी हम जा रहे हैं, सुमित भाई और मैं, हम दोनों निकल रहे हैं हमारी लॉन्ग राइड के लिए। अब क्योंकि आगे हमें और भी राइड्स करनी है, जो बड़ी राइड्स है ये वो राइड नहीं है, लेकिन ये भी एक हमारी क्या हो गया, हाँ मतलब ये है कि हाँ आने वाली बड़ी राइड्स के लिए छोटी मोटी राइड मतलब करते रहे तो ठीक है, ताकि इतनी दिक्कत ना हो।
उनके लिए प्रिपेयरिंग होगी, उनके लिए प्रिपेयरिंग ही होगी एक तरह से।
तो अभी हम जा रहे हैं दोनों Amritsar. तो यहाँ से जो hisar से डिस्टेंस पड़ता है Amritsar का वो है तीन सौ बीस या तीन सौ तीस किलोमीटर के आसपास। तो बस अभी हम आए हैं, मैं सुमित सर को घर से लेकर आया हूँ और अपने बैग वैग जो है बस रेडी कर रहे हैं, इनको पीछे बांधते हैं और अपने फिर निकलते हैं अपनी राइड के लिए। सबसे पहले हम बाइक में पेट्रोल फ्यूल कराएंगे, फुल कराएंगे टैंक को इसको, उसके बाद फिर हम स्टार्ट करेंगे, यहाँ से निकलते हैं। तो जो भी अपने बीच में होंगे, जैसे भी रास्ता जहाँ से जाता है, जो कुछ जाता है, हमको सब कुछ बताएंगे, सारी डिटेल इस वीडियो के अंदर देंगे। तो भाई वीडियो को देखते रहे, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आगे। तो भाई बैग वैग बांध के सब कुछ हम रेडी हैं, तैयार हैं। भाई अंधेरे में स्टार्ट किया था, दिन निकल चुका है बिल्कुल। तो लेट तो मतलब इनकी आदत है भाई, जब इनको सुबह बोल दिया कि भाई आप हमें यहाँ मिल जाना इस जगह पे, मतलब मुझे स्पेशल सात से आठ किलोमीटर जाके इनको पहले लेके आना पड़ा है।
लेट तो आपने सदा ही है,
फिर जनाब ने जो है बैग वैग भी कुछ नहीं सेट किए हुए थे, जो हमने सारे जो हल्के वाले सामान है जैसे हमारे Tripod वगैरह या जो टूटने फूटने वाली चीज़ें हैं वो हमने रखी है ऊपर वाले बैग के अंदर, और बाकी जो सारा सामान है कपड़े वगैरह जो भी है वो हमने रखे नीचे बैग में। कपड़ों की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि सर्दी का टाइम है, इतनी दिक्कत नहीं होने वाली। तो आज जो तारीख है वो है चौबीस तारीख, फ्राइडे है, और अपने ये हमारा जो टूर है ये रहेगा दो से तीन दिन, चार दिन भी हो सकते हैं, क्योंकि हमने कहीं और का भी सोचा हुआ है, क्या पता संडे एकदम उठे उठते हमारा मूड बन जाए, हम निकल ले अपने और थोड़ा आगे।
दो दिन तीन दिन
तो भाई बस हमारी जर्नी को हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। अपने पेट्रोल पंप जो है यहाँ पीछे ही है, यहाँ से हम अपने पेट्रोल फ्यूल कराते हैं, फुल कराते हैं टैंक को पूरा का पूरा, और उसके बाद हम निकलते हैं। हाँ भाई सर, कैसा लग रहा है?
एक नंबर। काफी टाइम बाद जा रहे हैं राइड पे।
मतलब भाई हमें इतनी ज़्यादा खुशी है ना आज, क्योंकि भाई डेली का डेली हमारा जो रूटीन था, जो लाइफ थी वो एक ही चल रही थी भाई। सुबह उठो काम पे जाओ, शाम को आओ सो जाओ, सुबह उठो काम पे जाओ, फिर शाम को आओ फिर सो जाओ। तो अब जब कोई ऐसी चीज़ें होती है जिससे भाई दिल को खुशी मिले तो भाई काफ़ी मज़ा आता है। तो बस ये जो हमारी राइड है इसको हम पूरा एंजॉय करने वाले हैं भाई, पूरा का पूरा। हम कम से कम पहले ये, अच्छा सही में तो ये लो भाई, मतलब और मज़ा आएगा क्योंकि तुम्हारा भाई तो कम से कम तीन से चार बार Amritsar जा चुका है और सुमित भाई का पहला टूर होने वाला है।
Amritsar में पहली बार जा रहा हूँ मैं।
तो भाई इनके टूर को हम यादगार बना देंगे ताकि भाई को भी इन फ्यूचर भाई भाई याद करे तो कहे कि हाँ भाई भाई के साथ गए थे और काफ़ी मज़ा आया था। भाई वीडियो को लाइक कर लो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जितना हो सके भाई वीडियो को शेयर करो, हाँ वरना भाई नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी आपको।
और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लो।
तो बस निकलते हैं अभी हम, मिलते हैं फिर आपको आगे। तो भाई चल चुके हैं हम, निकल चुके हैं अपने मंजिल की ओर। टाइम हो चुका है, सात बज चुके हैं। ये लो भाई टैंक हो चुका है फुल, तो अब हमें जल्दी से कहीं ब्रेक लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि जो एक काम था ये मेन काम हो चुका है। अब कम से कम हमें निकालना है पहले सौ से सवा सौ किलोमीटर का डिस्टेंस, उसके बाद ही हम ब्रेक लेंगे। और शायद हमें आगे जाके जो बैग्स है उनको खोलकर दोबारा से उनकी सेटिंग करनी पड़ेगी कि अभी बैग हमने बांध तो बहुत ज़्यादा टाइट दिए हैं, लेकिन जो अभी ठीक से सेटिंग है वो नहीं हुई है बैग की, वो दोबारा करनी पड़ेगी भाई। तो बाय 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 hisar, मिलते हैं तीन दिन के बाद। भाई साहब आगे तो भाई धुंध होने वाली है भाई। दिन निकल चुका है, टाइम हो चुका है साढ़े साढ़े सात। भाई बैग वगैरह हमने फिर से सेट कर लिए क्योंकि यार वही है कि अगर आप लॉन्ग राइड पर निकल रहे हैं तो भाई इतना मतलब कि आप कंफर्टेबल होकर राइड कर सकें। वही बैग वैग के कारण सुमित सर को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही थी पीछे बैठने में, तो बैग वगैरह हमने दोबारा से अच्छी तरह से बांध लिए सब कुछ। अब पीछे काफ़ी ज़्यादा स्पेस अच्छा बैठने के लिए। अब धुंध इस टाइम काफ़ी ज़्यादा है, तो भाई पीछे अभी अभी एक एक्सीडेंट देखा, तो भाई जितना हो सके संभल कर चले और अपनी सेफ्टी अपने हाथ में होती है। अगर आप बाइक वगैरह से राइड कर रहे हैं तो भाई अच्छे गियर्स वगैरह डालकर और हेलमेट वगैरह अच्छी तरह यूज़ करें। और अगर आप लोकल भी राइड कर रहे हैं तो भाई हेलमेट तो आप ज़रूर ज़रूर यूज़ करें क्योंकि सेफ्टी मस्ट है भाई, सेफ्टी सबसे पहले। और ये लो भाई, ये एक और एक्सीडेंट भाई साहब, मतलब कि सर्दियों का टाइम है, थोड़ा जो स्पीड है वो अपनी भाई कंट्रोल और मेंटेन करके चले क्योंकि भाई जब कोई एक ही दम से कोई चीज़ आगे आती है, सामने दिखती है, तो भाई एकदम से ब्रेक नहीं लगते हैं। सो गाइज अभी हम पहुंच चुके हैं बरनाला। तो यहाँ से जो Amritsar है वो रहता है एक सौ साठ किलोमीटर के आसपास, इतने है ना सर?
हम्म
तो अभी भाई हम रुके थे, वो मैंने आपको बताया था कि वही है सर, आप गोरे तो स्मार्ट तो है ही मेरे से।
मैं घना गोरा आ गया ये गाम लग गया।
हाँ सही बात है। तो भाई ये थोड़ा उसकी धूप की वजह से हुआ है। तो जैसे क्या है कि हम रुके थे, हमने आपको बताया था कि हम के एफ सी वेफ सी खाएंगे। तो ये देखिए भाई, ये चल रहा हमारा के एफ सी।
चीयर्स। <laughs>
आलू प्याज के परोंठे, क्योंकि भाई वो के एफ सी था जो काफ़ी पीछे निकल चुका था, तो हमें दस किलोमीटर वापस जाना पड़ता। तो हमने डिसाइड किया कोई बात नहीं भाई, अभी एक बार यहाँ पर जो भी नाश्ता वास्ता होता है वो कर लेते हैं, बाकी जो खाना है वो आगे देखेंगे। तो भाई अब कुछ मेरे भाई हैं जो जिम वाले या कुछ और, वो बोलेंगे कि भाई परोंठे परोंठे तुम तो डाइट पर थे ये वो। तो भाई देखो ज़िंदगी एक बार मिली है, ठीक है, क्यों सर?
सही
तो भाई खाओ पियो ऐश करो, हर चीज़ ज़रूरी है लाइफ में। सिर्फ भाई बॉडी बनाने से भी काम नहीं चलेगा। बॉडी वॉडी तो क्या है भाई, चलो तुम दो महीने तीन महीने
तो सारे मेरे जैसी बॉडी बना ले फिर लोग कितना जाओगे बाकी है।
कोई ना, आप खींच के लो फिर मीटर। तो भाई अभी परोंठे मैंने तो काफ़ी टाइम के बाद खाए हैं, दो दो परोंठे रगड़ दिए हैं बस। अभी यहाँ से खा के परोंठे निकलते हैं हम आगे, फिर मिलते हैं आपको मोटो व्लॉगिंग सेटअप पे ही। उसके बाद जल्दी ही हम पहुँच जाएंगे, कोई डिस्टेंस यहाँ से ज़्यादा नहीं है, एक सौ साठ किलोमीटर है, तो राउंड में तीन घंटे लग जाएंगे मैक्सिमम, हद से ज़्यादा से ज़्यादा इतना लग जाएगा बस। अगर रुकते हैं कहीं चाय वाय के ब्रेक के लिए, किसी चीज़ के लिए भी, तो पहुँचते हैं हम। ब्रेकफास्ट करते ही मतलब काफ़ी ज़्यादा एनर्जी आ गई है बॉडी में। हमने जो रूट लिया है वो है रतिया, बरनाला, मोगा और Amritsar. अभी हम गूगल मैप के अकॉर्डिंग ही चल रहे हैं। ये लो भाई पहुंच गए हम Amritsar. जो आप ये सामने गेट देख रहे हैं, जब भी आपको ये गेट दिख जाए तो समझ लीजिए कि आप Amritsar में एंटर हो चुके हैं। लगता है वीडियो बना रहे हैं, हेलमेट पे हाथ रखे बैठे हैं सुमित सर। तो ये सामने जब भी आपको गेट दिखे तो समझ लीजिए कि आप Amritsar आ चुके हैं, आप Amritsar पहुंच चुके हैं। तो गाइस तो भाई हम एंटर हो चुके हैं Amritsar. अभी हम जा रहे हैं GOLDENTEMPLE. हाँ, हमारे एक भाई हैं जिनके पास हम रुकने वाले हैं। अभी जाएंगे, पहुंचेंगे GOLDENTEMPLE, उनको कॉल करते हैं, उनसे पूछते हैं भाई कहाँ आना है, लोकेशन दो। तो भाई हम पहुंच चुके हैं Amritsar. तो आज का जो स्टे है वो हम करने वाले हैं हमारा भाई है दीपक, दीपक के पास। तो सुमित सर कैसा रहा सफ़र आपका?
थकावट भरा लेकिन मजा बहुत आया।
तो लेकिन पता है सर क्या होता है, कभी भी आप लॉन्ग राइड पे निकलते हो ना, हमेशा जो लास्ट के पचास साठ सत्तर किलोमीटर होते हैं ना, वो थकाने वो थकाने वाले होते हैं।
हाँ उसी में थकाने में।
लास्ट के लगा लो सत्तर किलोमीटर में तो ऐसा हो गई थी हालत की मतलब भाई पता नहीं कितनी थकान है, सोए नहीं कब से, कितनी नींद है।
हम्म।
लेकिन बाकी अब सब कुछ ठीक है।
अभी थोड़ी देर में हम आराम वाराम कर रहे हैं, निकलेंगे यहाँ से फिर अपने रेडी वेडी होके जो अपना क्या कहते हैं goldentemple हो गया और जलियांवाला बाग हो गया, वो हम आज ही देख लेंगे।
goldentemple,
और जो रहा atariborder, वहाँ हम कल जाएंगे। हाँ, तो atariborder जाएंगे यहाँ के बाद हम कल कल जाएंगे वहाँ, आराम से रेस्ट करके बढ़िया बिल्कुल फ्रेश।
अल्फा मॉल, ATARIBORDER और ये सब।
हाँ वहाँ सब कल घूमेंगे और परसों फिर हमारी शायद वापसी, या फिर देखते हैं अगर फ्रेश है, बॉडी वॉडी सेट है, सब कुछ है तो फिर हम शायद निकल सकते हैं। है एक जगह, वो परसों की परसों बताएंगे आपको, अभी पहले कुछ हिंट नहीं देंगे हम।
बाय।
दीपक भाई क्या कर रहे हो?
हाँ जी सर।
<laughs> ये हमारे भाई हैं दीपक, जो जिनके पास हम रुकेंगे दो दिन के लिए स्टे कर रहे हैं। भाई को परेशान होना पड़ेगा फालतू में।
हेलो। नहीं नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
क्या कॉफ़ी ले आएगा भाई?
हाँ, कॉफ़ी कॉफ़ी पीते हैं अभी। पहले कुछ रिफ्रेशमेंट्स लीजिए, फिर अपन कॉफ़ी पीते हैं।
तो गाइस हमने बैग वैग रख दिया रूम पर, वहाँ पर अपने दीपक भाई के पास। तो अभी हम आए हैं जलियांवाला बाग घूमने।
बैग एक तो टांग ही रहे हो।
यो तो फिर छोटा सा सामान के लिए ना रखना पड़ेगा पास में। अभी हम आए हैं GOLDENTEMPLE के पास, जलियांवाला बाग देखेंगे और यहाँ पर GOLDENTEMPLE जाएंगे। उसके बाद फिर जो बाकी चीज़ रह जाएगी वो कल देखेंगे। ये सुमित सर भाई कैसा लग रहा है सर? बस भाई बस ले रखो आप, बस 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 भाई। काफ़ी सुंदर नज़ारा है यहाँ का, मतलब कि रात को तो अलग नेक्स्ट लेवल है। तो भाई यहाँ हो गया पंगा, हम साथ में बैग तो ले आए सामान वामान कैरी करके, लेकिन जलियांवाला बाग में भाई अगर आप अंदर जाते हो तो आपको यहाँ पर आप बैग लेकर नहीं जा सकते, अलाउड नहीं है।
अरे मैं नाटू था तने
तो अभी एक एक करके जाना पड़ेगा। वैसे मैं जा चुके आ चुका हूँ, तीन से चार बार पहले भी जाया हूँ, लेकिन सुमित सर जाएंगे कोई बात नहीं, देख आएंगे, लेकिन जो वीडियोज़ है वो आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर भी और वहाँ पर भी, दोनों ही चैनल पर आएगी। तो, तो भाई बैग वैग की कर ली हमने सेटिंग, बैग हमने जमा करवा दिए यहाँ पर।
अब बोल कोई नहीं कोई
क्या बैग हमने करवा दिए जमा यहाँ पर। तो अभी हम जा रहे हैं जलियांवाला बाग। हमारे पास बचे हैं सिर्फ थर्टी मिनट्स, साढ़े छः तक का टाइम है, छः बज चुके हैं। ये अपने सर साथ में, हाँ सर देखा, ये फ़ायदा फ़ायदा ये होता है जो बंदा पहले आया हो या घूम चुका हो।
बैग दरवा दिया होगा मैंने आपका।
अब आप आते आपको कुछ नहीं पता होता, तो फिर ये चीज़ होती है। अब सीख लोगे आप। अब आप किसी ने लेकर आओगे ना, आप नंबर बनाओगे वहाँ <laughs> आप बनाओगे सुक्के नंबर फालतू के।
ओए जरूरी हो पाखंड सारे जरूरी हो। ओ यो तो
भाई इस टाइम हम आ चुके हैं जलियांवाला बाग। ये देखिए भाई,
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
ये वाला वही कुआं है जिसके अंदर की काफ़ी लोगों ने जंप किया था बचने के लिए। ये देखो सर, ये वो जगह है जहाँ पर गोलियों के निशान हैं।
ये मार्क रखे ना, ये है वो।
हाँ, ये सारे वो गोलियों के निशान हैं जितने भी हैं।
ये गोली चल
हाँ, और हाँ भाई एक बात और आपको बता दें कि जो जलियांवाला बाग है वो कोई यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है GOLDENTEMPLE से। ये GOLDENTEMPLE के बिल्कुल पास ही है।
पास में ही है बिल्कुल,
आपको कोई सिर्फ डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा सौ एक मीटर के आसपास।
सौ एक मीटर
हाँ, इतना ही है बस। और अगर आप हाँ बैग साथ में गलती से ले आते हैं, कुछ हो रहा है, तो भाई आगे जैसे लगेज रूम भी है जहाँ पर अपने बैग वगैरह जमा कर लेते हैं, तो आप वहाँ करवा सकते हैं। तो भाई हमने वही किया है, बैग वगैरह वहाँ दे दिए और अभी हम यहाँ आए हुए हैं। बस अंधेरा हो चुका है, लेकिन भाई ठीक है, फिर भी उन्होंने काफ़ी अच्छा प्रबंध किया हुआ उस टाइम भी यहाँ पर। तो भाई जलियांवाला बाग से हम फ्री हो चुके हैं, वहाँ से निकल चुके हैं। वहाँ पर आपको ज़्यादातर देखने पर देखने को मिलेगा कि भाई जो गोलियों के निशान वगैरह है, बाकी सब कुछ है। और यहाँ पर एक शो भी स्टार्ट होता है साढ़े छः बजे के आसपास ही अराउंड। अगर आप यहाँ चाहो तो वहाँ भी बैठ कर देख सकते हो। तो अभी हम वहाँ से निकल चुके हैं, अभी हम जा रहे हैं GOLDENTEMPLE. लेकिन यहाँ भाई बाहर मार्केट में काफ़ी रश है भाई, भीड़ इतनी ज़्यादा है यहाँ पर, दिखाते हैं आपको अभी। और गुलाब जामुन सर, भाई ये यहाँ मार्केट है अपने GOLDENTEMPLE के बाहर ही। यहाँ पर भी काफ़ी आपको चीज़ें आप बाय करना चाहे तो कर सकते हैं और काफ़ी ज़्यादा भीड़ भी रहती है। भाई GOLDENTEMPLE गए थे लेकिन वहाँ पर अपने वीडियोस वगैरह कुछ भी लाउड नहीं था, तो हम अंदर वीडियोस वगैरह नहीं बना पाए। आज का दिन जो है बड़ा थकाने वाला रहा है, काफ़ी चीज़ें हमने एक्सप्लोर भी कर ली है और अपने क्या है कि अब बहुत ज़्यादा थक चुके हैं क्योंकि सुबह उठे थे, सुबह से चल ही रहे हैं, राइड बाइक पे थे, फिर उसके बाद घूमना फिरना, थकान बहुत ज़्यादा हो चुकी है। बस अभी जाएंगे, जाकर रेस्ट करेंगे। तो भाई आज का दिन इसी के साथ ख़त्म होता है, काफ़ी थकाने वाला दिन था। तो भाई अपने वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपको कल सुबह एक नई वीडियो एक नए जोश के साथ। तो एंड करते हैं वीडियो को यहीं पे। आपका देख लो बाल में।